हेलो दोस्तों, मैं शहबाज great IQ में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो कोई भी स्टूडेंट जब प्रिपरेशन करता है जॉब की तो सबसे पहले उसके माइंड में यही आता है कि इस जॉब की सैलरी कितनी होगी, क्योंकि हमें सबसे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है सैलरी को देख के, क्योंकि सबका मोटिव फाइनली यही है कि हमें सैलरी हमारी अच्छी से अच्छी हो। तो इस वीडियो का मेरा मोटिव यही है कि उस सैलरी स्लिप को जब मैं दिखाने वाला हूँ, यानी Goods Guard NTPC के थ्रू जब Goods Guard में जॉब लगती है उसकी जो सैलरी स्लिप है मैं उसके बारे में आपको शो करूंगा, एक एक चीज़ दिखाऊंगा, बिल्कुल लेटेस्ट सैलरी स्लिप है, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी बहुत अच्छे से और उसे देख के आपका मोटिवेशन भी काफ़ी हाई रहेगा। एक चीज़ मैं उन स्टूडेंट्स के लिए कहना चाहता हूँ जिनका एग्ज़ाम Delhi police का है, एडमिट कार्ड आ चुके हैं, दस दिन रह चुके हैं, तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि उनके लिए एक स्पेशल मैंने एक वीडियो बनाई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आई बटन में भी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप ज़रूर जाकर देखिए। तो चलते हैं पहले Goods Guard की सैलरी के बारे में डिस्कस करते हैं।
दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये इलाहाबाद डिवीज़न की है, यहाँ पे पे स्लिप है इलाहाबाद डिवीज़न की जो एनसीआर रीजन में लगता है। अब हम जानते हैं Goods Guard की, देख पा रहे हैं आप जो ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में है, इनका नाम अमित कुमार है, ये Goods Guard हैं ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में इलाहाबाद डिवीज़न में। इनका यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये देखिए सड़सठ हज़ार नौ सौ सतासी, जो एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक जो ग्रॉस पे होता है ना Goods Guard का, इतना अच्छा होता है, मतलब सड़सठ हज़ार नौ सौ सतासी रुपये। इसमें क्या होता है, रेलवे हमेशा पंद्रह देता है। अब इनका एक बार हम यहाँ पर जानते हैं कि एक एक चीज़ को अच्छी तरीके से समझेंगे कि बेसिक पे क्या होता है। बेसिक पे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर इकतीस हज़ार बेसिक पे है। दे पे रेलवे में क्या होता है कि अलाउंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, किसी और डिपार्टमेंट में इतने अलाउंसेस नहीं होते जितने अलाउंसेस रेलवे में होते हैं। अब D A, T A, H R A ज़्यादातर चीज़ें डिपेंड करती हैं हमारे बेसिक्स पे पे। अगर बेसिक पे हमारा अच्छा होता है तो हमारी सारी चीज़ें अच्छी होती हैं और सैलरी हमारी ज़्यादा होती है। तो इसका बेसिक पे देखिए कितना शानदार है, इकतीस हज़ार रुपये बेसिक पे है सिर्फ यहाँ पे। अगर हम बात करें डी ए की, डियरनेस अलाउंसेस जो होता है वो छः हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये है, जो लगभग आपका बीस परसेंट से भी ज़्यादा बन रहा है यहाँ पे। और ये हर होता रहता है, थोड़ा थोड़ा बढ़ता घटता रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं एच आर ए की। एच आर ए जो होता है डिपेंड करता है अलग अलग सिटीज़ में, एक्स वाई जेड सिटीज़ में, एक्स सिटी का अलग होता है, वाई सिटी का अलग होता है, जेड सिटी का अलग होता है। यहाँ पर इसका देख पा रहे हैं आप छः हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये, जो कि एक बहुत अच्छा है। फिर टी ए आप देख पा रहे हैं, टी ए ये चार हज़ार दो सौ बारह, ठीक है। फिर किलोमीटर अलाउंसेस और यहाँ पर night duty allowances, national holiday allowances, और इन सबको मिला के हमारा बनता है सड़सठ हज़ार नौ सौ सतासी रुपये। इसके बाद यहाँ पे कुछ रेलवे स्कीम्स भी देता है जिसको आप जान लेने चाहिए।
यहाँ पर इनकी कुछ कटौतियाँ भी हैं, कटौती आप देख पा रहे हैं यहाँ पर रिकवरीज जिसे बोलते हैं हम। तो पेंशन की कोई स्कीम है यहाँ पे चार हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये की, रेलवे की एम्प्लॉय की जो कटती है तीस रुपये, इसको हटा के जो नेट इनके हाथ में मिलता है वो तिरसठ हज़ार दो सौ बयालीस रुपये। ये देखिए आप कितनी शानदार, कितनी ज़्यादा अच्छी चीज़ है यहाँ पर। तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये एक बहुत रिस्पेक्टफुल और एक बहुत अच्छा अमाउंट है, जो किसी और डिपार्टमेंट में इतना अमाउंट इतना नहीं मिलता इतनी ईजीली। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं एनटीपीसी के थ्रू अगर कोई भी स्टूडेंट Goods Guard की जॉब को हासिल करता है या फिर Goods Guard की जॉब पकड़ लेता है तो क-, इतना देख लीजिए आपको कितनी अच्छी सैलरी उसको मिलने वाली है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इसमें आपको अच्छा लगा होगा सैलरी को देख के। आप जब भी स्टडी कीजिए तो ये सोचिए कि देखिए इसकी सैलरी कितनी हाई है, कि मतलब आप कितना कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे। एकदम एग्ज़ाम निकलती, एनटीपीसी का एग्ज़ाम कोई ज़्यादा दूर नहीं है, एनटीपीसी का एग्ज़ाम आने वाला है, बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएगा। दिसंबर में नहीं तो जनवरी में बिल्कुल होके रहेगा, कभी ना कभी तो होके रहेगा ही एनटीपीसी का एग्ज़ाम। जैसे ही आपका क्लियर होगा एक बहुत ही अच्छी सिचुएशन में आप पहुँच जाएंगे। इसका ये चीज़ आप देख पा रहे हैं, ये एक बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टफुल अमाउंट है जिसको भी मिलेगा, ये बहुत अच्छी जगह पे पहुंच जाएगा वो। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को इसी तरीके से रिलेटेड और भी डिपार्टमेंट की सैलरी या फिर जॉब प्रोफाइल के बारे में जानना है तो वो मुझे कमेंट कर सकता है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आगे आने वाली वीडियोस में मैं हर डिपार्टमेंट के सैलरी और जॉब प्रोफाइल को अलग-अलग तरीके से समझा सकूं। अगर किसी स्टूडेंट को इसमें कुछ डाउट है तो वो नीचे कमेंट कर सकता है और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि Goods Guard और स्टेशन मास्टर और इसी तरीके के अलग-अलग डिपार्टमेंट के इंटरव्यू भी अरेंज करवा सकूं, ताकि वो लोग भी स्ट्रेटजी शेयर करें तो आपको ज़्यादा हेल्प मिल सकेगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, take care.